के नमस्कार दोस्तों फुद थंटर में आपका स्वागत है दोस्तों मुंबई का तापमान आज लग-बख 31 सेल्शियस और इसी तरह से मुंबई में गर्मी का इसितर CONS बढ़ता रहा है तो दोस्तो जिस तरह से मुंबई में गर्मी बढ़ रही है उसे देखते हूए आज हम आपके लिए ला रहे हैं चुकु चोको मिलसें कि दोस्तों च कुछ को मिलकिक बनाने के लिए हम ने हर्शिष का चॉक्डे लिया है चिस गहागयं और ये लिया है। अवर दूद ले लिया है आइस ले लिया और कुछ ड्राइफ फ्रूट ले लिए हैं तो दोस्तो चलते हम चकुल चोको मिलशेग बनाने के लिए हम लेंगे चकुल और इसे हम एक कर अपने मिक्षी में डालेंगे तो दोस्तों आप देख सकते हम चिकु चोको मिलशेक बना रहे हैं और चिकु को एक एक कर हम मिक्षर में डाल रहे हैं तो दोस्तों हमने इस्ट्र में जो है चिकु को टुक्ड़े डालें के ढलेंगे तो लगबख इसके अंदर हम छे और्यो के पर आलेंगे है इसके बाद हम चलते हैं दालने तो भीएज बारिख ले लिए और तो अब हम हम चलते हैं आइस को भी इसके अनदर मिक्स करने के लिए इसके बाद हम इसमें डालेंगे दूद्ट दोस्तों परहले हम आइस को डाल लेते हैं तो दोस्तों हमने आइस को भी जो है मिस्ची में डाल दिया है अब हम चलते हैं दूट डालने तो दूट दोस्तों आप किसी भी बरानका ले सकते हैं यहाँ पर हमने लिया है कि नामी बरानका दूट तो आप देख सकते हैं प्रम ठीप सेने 6 विफ़िया है आदि तो दोस्तों हमने यहाँ पर आजा लि्टर दूसर लिया है और लगबख छे नव पीस चिपू लिया थे हमने इसी के साथ हमने छेपिस औरियो ले लिया है के ही सिरप डाले तो दोस्तों pega चॉकुलेट सिरप हमने आरूस वि है दो दोस्ता हमने चोक्लेट शिरफ भी डाल दिया खोड़ा सा हम इसमें एड़ करेंगे ड्राइब थो हमने जैक करूट यहां पर उनक्का लिया है और काजु मनें लिया है हमने थ्धभाकाजु EL She कि अब हम चलते हैं इसे मिक्चर में मिक्स कर देखे लिए कि अब देख सकते हैं हमारा जिकुचो को मिलशेक किस तरह से तज्यार हो चुका है कि इसमें हमें थोड़ा और हर्शल तानना है हम चलते हैं इसमें थोड़ा सा और चौकलेट शिरप डालने एक बार हम फिर इसे मिक्चर में मिक्स करेंगे इसके बाद आप देखना इसका रंग और भी चौकलेटी हो जाएगा हमारा मिलशेक तयार हो चुका है अब हम चलते हैं ग्लास में इसे लेने तो तो इस तरह से हम चौकलेट शिरप को थोड़ा डिजाइन देंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा ग्लाज जो है वह अच्छी तरह से सच चुका है अब हम चलते हैं उसके अंदर चिकु चोको मिलशेक मिलाने तो दोस्तों हम चिकु चोको मिलशेक को एक बार हम फेट लेते हैं ताकि नीचे जो भी कुछ हो पूरी तरह से मिक्स हो जाए कि दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा चिकु चोको मिलशेक किस तरह से तैयार हो चुका है और एकदम लाजवाब आप इसका लोग देख सकते हों कि अब हम चलते हैं कि इसमें टॉपिंग करने के लिए कि मुनक का तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा चोकलेट चिकु चोको मिलशेक कैसा लगा तो दोस्तों गर्मी के इस मौसम में आप भी घर पर चिकु चोको मिलशेक को ट्राइ करें और आप बताए कि हमें चिकु चोको मिलशेक के हमारी रेसेपी आपको कैसी लगी दोस्तों हमारा दावा है कि आपको जरूर हमारी रेसेपी पसंद आएगी दोस्तों इसी तरह से आप हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेर करते रहेए आपका दिन शूब रहे धन्यवाद